नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं हूँ प्रदीप सिंह। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष rahulgandhi की मुश्किलें दिनों दिन बढ़ती जा रही हैं। लंदन में हुए दो तीन कार्यक्रमों में उन्होंने जो कुछ भारत के विरोध में बोला, देश के विरोध में बोला, उसको लेकर और संसद की जो अवमानना का आरोप है, उन दोनों मुद्दों पर उनसे संसद में माफ़ी का दबाव बढ़ता जा रहा है। कांग्रेस पार्टी कह रही है कि किसी भी हालत में rahulgandhi माफ़ी नहीं मांगेंगे और अगर उनको बोलने का मौका दिया गया तो संसद में अपने बयान की सफाई देंगे। सत्तारूढ़ दल का कहना है कि जब तक माफ़ी नहीं मांगेंगे तब तक संसद में बोल नहीं सकते। अब ये गतिरोध बना हुआ है, ये अपनी जगह पर है। इसमें क्या होगा आगे, ये लोकसभा स्पीकर को काफ़ी कुछ तय करना है। सत्तारूढ़ दल का रवैया कहाँ तक और कब तक टिका रहता है, इस पर निर्भर करता है। दोनों पक्षों में क्या कोई समझौता हो जाएगा या कोई, कोई इस तरह की बातचीत होगी जिससे रास्ता निकलेगा, ये सब पता नहीं है। लेकिन मामला जिसकी आज बात कर रहा हूँ वो दिल्ली पुलिस का। दिल्ली पुलिस 15 मार्च को rahulgandhi के घर गई उनसे पूछताछ के लिए, उनसे जानकारी लेने के लिए, बल्कि कहना चाहिए 15 मार्च को वो दिल्ली पुलिस के अधिकारियों से नहीं मिले, उन्होंने मिलने से मना कर दिया। फिर दिल्ली पुलिस 16 मार्च को गई और नोटिस देकर आई कि 19 मार्च को आएँगे उनसे जानकारी लेने के लिए। अब किस मामले पर जानकारी? 30 जनवरी 2023 को श्रीनगर में अपनी जो bharatjodoyatra है उसकी समाप्ति पर उन्होंने कहा कि उनको जम्मू कश्मीर में कुछ महिलाएँ मिली जिन्होंने कहा कि उनके साथ गैंग रेप हुआ, लेकिन शर्मिंदगी के डर से, समाज में बदनामी के डर से उन्होंने पुलिस को नहीं बताया। तो rahulgandhi ने ये मुद्दा क्यों उठाया? वो दरअसल ये संदेश देना चाहते थे कि सरकार जो दावा कर रही है कि अनुच्छेद 370 35 से हटाने के बाद जम्मू कश्मीर में हालात सामान्य हो गए हैं और सब कुछ ठीक है, वो ऐसा है नहीं। जो पहले जिस तरह से होता था वो सब कुछ अब भी चल रहा है। तो बताना चाहते थे कि महिलाएँ जम्मू कश्मीर में आज भी असुरक्षित हैं और उनके साथ जो अत्याचार हो रहा है उसकी जांच के लिए वो पुलिस के पास भी जाने से कतरा रही हैं, डर रही हैं, बच रही हैं। ये एक तरह से सीधे सरकार पर हमला था। और rahulgandhi को अच्छी तरह से पता है कि जम्मू कश्मीर के बारे में कोई भी बात कहें, कुछ भी बोलें, वो राष्ट्रीय ही नहीं अंतर्राष्ट्रीय खबर बनती है।
दुनिया भर में ऐसे एनजीओ हैं, ऐसे संगठन हैं, कई देशों की सरकारें ऐसे संगठनों को मदद देती हैं जो जम्मू कश्मीर में कुछ गलत हो रहा हो तो छोड़ दीजिए, गलत ना हो रहा हो, झूठा आरोप लगे तब भी उसको बढ़ा चढ़ाकर दुनिया के विभिन्न मंचों पर पेश करते हैं। rahulgandhi का क्या मकसद था कि जम्मू कश्मीर का ये मुद्दा जो है अंतर्राष्ट्रीय मुद्दा बने, भारत सरकार की बदनामी हो, जम्मू कश्मीर की सरकार की बदनामी हो, उनका इरादा कुछ भी रहा हो, लेकिन ये बात कह के उन्होंने अपने लिए ज़रूर मुसीबत खड़ी कर ली है। मुसीबत क्यों? क्योंकि रेप जो है वो एक कॉग्निजेबल ऑफेंस है, संज्ञेय अपराध है। इसके बारे में जानकारी होने पर आपको पुलिस को जानकारी देना चाहिए। rahulgandhi के लिए ये जानकारी उनको चाहिए था कि 30 जनवरी को यात्रा ख़त्म होने के बाद वो पुलिस को इसकी जानकारी देते और बताते कि महिलाएं कौन सी हैं। उनके बयान के आधार पर एफआईआर दर्ज होती और जो भी दोषी लोग हैं या अभियुक्त हैं, आरोपी हैं, उनके खिलाफ जांच होती, उनको सज़ा दिलाने की कोशिश होती। लेकिन rahulgandhi ने ऐसा कुछ नहीं किया। अब जब पुलिस उनसे पूछने गई कि वो कौन महिलाएं हैं, पुलिस तीन चार चीज़ें उनसे जानना चाहती है कि वो महिलाएं कौन हैं, वो कहाँ की रहने वाली हैं, क्या दिल्ली पुलिस इसलिए गई कि क्या वो उनमें से कोई दिल्ली की भी रहने वाली है। ये बड़ा महत्वपूर्ण बात है। कई लोगों को लग रहा है कि भाई उन्होंने जम्मू कश्मीर में ये बात कही, जम्मू कश्मीर के बारे में कही, दिल्ली पुलिस क्यों पूछताछ करने के लिए गई। तो किसी भी कॉग्निजेबल ऑफेंस के लिए पुलिस को जांच शुरू करने का अधिकार है, उसको मजिस्ट्रेट की अनुमति की ज़रूरत नहीं है। अगर पुलिस जांच शुरू नहीं करती है तब मजिस्ट्रेट आदेश दे सकता है जांच शुरू करने के लिए। तो ऐसे मामलों में पुलिस के जुरिस्डिक्शन का भी सवाल नहीं उठता। ज़रूरी नहीं कि उसके अधिकार क्षेत्र में ये अपराध हुआ हो, ये कुकृत्य हुआ हो, तभी वो जांच कर सकती है। अगर उसका जुरिस्डिक्शन नहीं है तब भी कर सकती है, उसके जुरिस्डिक्शन पर सवाल नहीं उठाया जा सकता। दूसरी बात, कोई भी अदालत इस जांच से पुलिस को रोक नहीं सकती। पता नहीं ये rahulgandhi को ये सब बताया गया था या नहीं जब उन्होंने ये बात कही, या उन्हों-, उनको लगा होगा कि वो कहेंगे, उसकी चर्चा होगी, उनकी वाहवाही होगी कि देखिए लोग जो है उनसे बताने को तैयार हैं लेकिन पुलिस के सामने जाने को तैयार नहीं है, सरकार के पास जाने को तैयार नहीं है, जो, जो सरकारी एजेंसियां हैं उनके पास जाने को तैयार नहीं है, और rahulgandhi पर उनको भरोसा है, इतना भरोसा है कि इस तरह की बात आकर उन्होंने उनको बताई। अब प्रश्न कई उठते हैं। एक, जो महिलाएं इस, इस मुद्दे पर शर्म के मारे, सामाजिक दबाव के कारण, परिवार के दबाव के कारण या विभिन्न कोई भी कारण हो सकता है, उन कारणों से पुलिस के पास नहीं गई, न्याय मांगने नहीं गई, अदालत में नहीं गई, वो महिलाएं आखिर एक जमावड़े के बीच, बड़ी भीड़ के बीच में आकर rahulgandhi, जिनको वो जानती नहीं, जिनसे कभी मिली नहीं, उनसे आकर अचानक ये सब बातें बताती हैं, ये सारा डिटेल उनको बताती हैं, आखिर क्यों?
ऐसी क्या बात हुई, ऐसा क्या विश्वास जगा दिया rahulgandhi ने जिसकी वजह से वो जो बात पुलिस को बताने को तैयार नहीं, जिस बात को लेकर अपने परिवार वालों के साथ पुलिस के पास जाने को, अदालत के पास जाने को तैयार नहीं, उसको लेकर rahulgandhi के पास चली गई। तो अब इसमें मानकर चलते हैं कि ये सब सही है। हालाँकि बात जिस तरह से उभर कर आई है उससे लगता नहीं है rahulgandhi के लिए बड़ी मुश्किल होने वाली है। उन्होंने 19 मार्च को पुलिस ने जब उनसे इन सवालों का जवाब मांगा, उन्होंने एक शुरुआती जवाब पुलिस को भेजा और कहा कि बड़ी लंबी यात्रा थी, उन्हें याद करना पड़ेगा, उसके लिए उनको कुछ समय चाहिए पूरा जवाब देने के लिए। पहली बात तो ये लंबी यात्रा का प्रश्न नहीं था, ये प्रश्न था 30 जनवरी यात्रा के आखिरी दिन का। तो इसलिए उनको यात्रा के समय और उससे पहले क्या हुआ, उस दौरान क्या हुआ, वो सब याद करने की ज़रूरत नहीं है। दूसरी बात, जिस पर पुलिस का जोर है, जिसमें rahulgandhi बुरी तरह फंस सकते हैं, वो दो सेक्शंस हैं सीआरपीसी के। एक 156 है जो जुरिस्डिक्शन के बारे में कहता है और ये कहता है कि कॉग्निजेबल ऑफेंस जो है उसकी जांच पुलिस कर सकती है, जुरिस्डिक्शन पर उसके सवाल नहीं उठाया जा सकता। लेकिन सीआरपीसी का सेक्शन 156(2 कहता है कि अगर मामला किसी नाबालिग का हो तब अगर जानकारी होने के बावजूद, ऐसे ऐसे अपराध की जानकारी होने के बावजूद आप पुलिस को सूचना नहीं देते हैं तो ये दंडनीय अपराध है, यानी ये पनिशेबल ऑफेंस है। तो rahulgandhi को इसमें क्या हो सकता है, इसमें जो प्रावधान है इस, इस, अ, सेक्शन के तहत, उसमें 6 महीने की सज़ा, जुर्माना या दोनों चीज़ें हो सकती हैं। अब, अब ये सब कुछ निर्भर करेगा कि rahulgandhi जो जानकारी देते हैं, अगर उनके पास जानकारी है तो। मुश्किल ये है कि उनके पास जानकारी है कि नहीं, ये, ये जो है अभी तय करना बड़ा मुश्किल है, क्योंकि अगर उनके पास जानकारी होती तो वो तुरंत दे सकते थे। ऐसा भी नहीं कि पुलिस बिन बुलाए बिन बताए अचानक पहुंच गई थी। पुलिस 15 तारीख को गई, पुलिस 16 तारीख को गई, फिर 16 को 19 की तारीख देकर गई, तो पहले से तैयारी थी। उनके, उनकी पार्टी में बड़े-बड़े वकील हैं जो जानते हैं ऐसे सवालों का किस तरह से जवाब देना चाहिए। लेकिन इस सवाल का जवाब देने और उन महिलाओं जिनके बारे में rahulgandhi बता रहे हैं उनके साथ हुए अत्याचार पर उनको न्याय दिलाने की कोशिश की बजाय कांग्रेस पार्टी हमलावर है सरकार पर, दिल्ली पुलिस पर, कि आखिर दिल्ली पुलिस को दो दो परस्पर विरोधी बातें कही जा रही हैं कि दिल्ली पुलिस 45 दिन देर से क्यों जागी, इतनी देर से क्यों उसको याद आया कि rahulgandhi ने ऐसी कोई बात कही थी। उसके बाद कहा जा रहा है कि दिल्ली पुलिस को ऐसी जल्दी क्या है कि 4-5 दिन में जो है 3 बार आ गई।
तो तय कर ले कांग्रेस पार्टी की पुलिस जल्दबाजी कर रही है या पुलिस ने देर किया है। लेकिन ये सब मामले, ये मुद्दे तो अदालत के हैं। सवाल सिर्फ इतना है कि राहुल गांधी ने जो आरोप लगाया, जो बात कही, सार्वजनिक रूप से कही, क्या उसके बारे में उनको सचमुच जानकारी है? और जानकारी है तो वो कितनी जानकारी पुलिस को देंगे, और वो जो जानकारी देंगे उसके आधार पर तय होगा पुलिस का अगला कदम। तो ये ये मुद्दा देखिए, राहुल गांधी का क्या होगा, उनको सज़ा होगी कि नहीं होगी, या उन पर मामला बनेगा कि नहीं, या इसमें कितनी सच्चाई है नहीं है, ये सब एक तरफ है। असली मुद्दा जो है कि सार्वजनिक रूप से आप इस तरह के गैर जिम्मेदाराना बयान नहीं दे सकते। अगर ये आरोप, अगर ये बात सही नहीं है तो राहुल गांधी के लिए बहुत मुश्किल होने वाली है। अगर ये उनका आरोप, ये उन, उनकी बात सही है और जो पीड़ित महिलाएं हैं उनमें कोई नाबालिग है तो उनके लिए और बड़ी मुसीबत है। तो राहुल गांधी के लिए दोनों तरफ से मुसीबत है। ये घटना अगर उन्होंने सच्ची सुनाई और उसमें कोई नाबालिग लड़की है तो मुसीबत है, और घटना सही नहीं थी उन्होंने कहा तो भी मुसीबत है। दोनों स्थितियों में उनके लिए आगे का रास्ता मुश्किल है। ये पॉलिटिकल हमले से कांग्रेस के लोग जो जिस तरह से जो है इसमें घसीट कर लाए हैं वीर सावरकर को, इस सबसे कोई फ़ायदा होने वाला नहीं। लोगों को पता है कि जो बोल रहा है वो कितना सही बोल रहा है, कितना गलत बोल रहा है। नेताओं के बारे में लोगों को ये अपनी समझ होती है, लोगों की अप, अपनी धारणा होती है। देखिए, पब्लिक लाइफ में परसेप्शन बड़ा इंपॉर्टेंट होता है कि लोग क्या सोचते हैं, लोग क्या महसूस करते हैं। क्या लोगों को लग रहा है कि राहुल गांधी सही बोल रहे हैं? अगर सही बोल रहे हैं तो राहुल गांधी जो, जो कुछ बताएंगे उसके बाद उनके साथ क्या होगा। अब जो अगर नहीं है, जो उन्होंने कहा है ऐसी ऐसी कोई घटना हुई ही नहीं है, तो फिर उनके साथ क्या होगा? ये सवाल है। लेकिन राहुल गांधी के लिए 2024 के लोकसभा चुनाव से पहले राजनीतिक और गैर राजनीतिक दोनों तरह की मुश्किलें लगातार बढ़ती जा रही हैं। जिस तरह से उनके खिलाफ सदन में मामला चल रहा है, विशेषाधिकार हनन का प्रस्ताव आया है। मैंने एक वीडियो में पिछले बताया था किस तरह से 1978 में इंदिरा गांधी के साथ हुआ था। उन, उनको न केवल उनकी सदस्यता रद्द कर दी गई थी, बल्कि उनको जेल भी भेज दिया गया था। ये पहला मौका था भारत के इतिहास में या दुनिया के इतिहास में जब किसी पूर्व प्रधानमंत्री की सदस्यता रद्द की गई और उसको जेल भेजा गया। तो राहुल गांधी का हश्र क्या अपनी दादी जैसा होगा या नहीं होगा? हम बच जाएंगे या फंस जाएंगे? ये सारे, इन सारे सवालों का जवाब मुझे लगता है कि इस बजट सत्र के ख़त्म होने से पहले इनमें से कई सारे तो नहीं, लेकिन कई सवालों के जवाब निश्चित रूप से मिल जाएंगे। और राहुल गांधी के लिए आगे का रास्ता यानी 2024 का रास्ता और कठिन होने वाला है। जिस तरह से अलग-अलग विपक्षी दल उनके खिलाफ मोर्चा बना रहे हैं, उनके खिलाफ बोल रहे हैं, तो मोदी के खिलाफ बोलने से ज़्यादा कई ऐसे विपक्षी दल हैं जो राहुल गांधी और कांग्रेस के खिलाफ बोल रहे हैं। तो कांग्रेस के लिए और राहुल गांधी के लिए जो कांग्रेस का सपना है राहुल गांधी को प्रधानमंत्री बने हुए देखना, उसके रास्ते में इतनी रुकावटें हैं, इतनी मुश्किलें हैं, इतने कांटे हैं कि उसको पार करना कांग्रेस पार्टी के लिए और राहुल गांधी के लिए निकट भविष्य में तो कतई संभव दिखाई नहीं देता। तो इस अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए अनुमति दीजिए। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।